तेंदुए की खाल व अन्य जंगली जानवरों के अवशेषों के साथ तस्करी करने वाले पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। वन विभाग से जुड़े सूत्रों के अनुसार nagpur गोंदिया वन विभाग के विशेष दस्ते को गुप्त सूचना मिली थी कि गोंदिया में तेंदुए के खाल की तस्करी होने वाली है। वन विभाग ने निगरानी शुरू कर दी। शनिवार को जाल बिछाकर सभी पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार आरोपी निखिल, कैलाश, हेमराज, मिथुन और मनोज मानकर से तेंदुए की एक खाल, सवा तीन किलोग्राम का पैंगोलिन और दो पहिया वाहन जब्त किया है। यह आरोपी गोंदिया जिले के सड़क अर्जुनी वन परिक्षेत्र जामली उप क्षेत्र डोंगरगांव खचरी के जंगली इलाके में पकड़े गए। आरोपियों को योजनाबद्ध तरीके से पकड़ा गया। आरोपियों के खिलाफ वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। मुख्य वन संरक्षक nagpur के रंगनाथ नायकड़े, राहुल गवई, उप वन संरक्षक nagpur कुलराज सिंह गोंदिया के मार्गदर्शन में कार्रवाई की गई। विभागीय वन अधिकारी पी कोडापे, सहायक वन संरक्षक उमरेड के नरेंद्र चांदेवार, गोंदिया के सहायक वन संरक्षक पाटिल, सड़क अर्जुनी के वन अधिकारी लहू ठोकल, वाईडी तड़म, नीलेश तावले, गणेश जाधव, दिनेश पड़वाल, विनोद शेंडे, सुधीर कुलूरकर, संदीप धुर्वे और सड़क अर्जुनी के अन्य कर्मचारियों ने कार्रवाई में सहयोग किया। आगे की जांच गोंदिया के सहायक वन संरक्षक प्रदीप पाटिल कर रहे हैं। गिरफ्तार आरोपी निखिल नीलकंठ आगड़े, कैलाश काशीनाथ घुमके, हेमराज ओमकार उके, मिथुन छबीलाल घुमके और मनोज नारद मानकर है। आरोपियों को nagpur गोंदिया वन विभाग के विशेष दस्ते ने संयुक्त कार्रवाई कर दबोचा। nagpur से INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज की रिपोर्ट।